पूज्य बापूजी की शीघ्र रिहाई हेतु सभी करेंगे दृढ़ संकल्प प्रार्थना। पूज्य गुरुदेव की शीघ्र रिहाई के लिए एक छोटा सा संकल्प व प्रार्थना सभी साधकों को कुछ विशेष तिथियों पर सुबह शाम करनी है। ये प्रयोग केवल पाँच मिनट का है, जो बहुत ही आवश्यक है। यह सभी आश्रमों में करना है तथा सभी साधकों को अपने अपने घर पर भी करना है। संकल्प एवं प्रार्थना किस तरह से और कौन-कौन सी तारीखों को करनी है, इसका विवरण इस प्रकार है। इस क्रिया को करने से पहले तीन बार गहरी सांस लेनी है और छोड़नी है। उसके बाद जो गहरी सांस लेंगे उसको लेते हुए हमें यह मन मस्तिष्क में सोचना है, देखना है, अनुभव करना है कि गुरुदेव ashram से सत्संग दे रहे हैं और हम सब ashram में बैठे हैं। हर तरफ मंगल ही मंगल है। जितनी देर रोक सकें सांस को रोककर अनुभव करना है कि गुरुदेव हमें ashram से सत्संग दे रहे हैं, हम वही बैठे हैं। सत्संग से हमें बहुत खुशी और आनंद का अनुभव हो रहा है। सब झूम रहे हैं, सब गुरुदेव के सत्संग का आनंद उठा रहे हैं। फिर धीरे धीरे सांस को छोड़ना है। ऐसा सिर्फ एक ही बार करना है और भाव से भरकर करना है। हमें इसकी अनुभूति होनी चाहिए, हमें इसकी खुशी भी होनी चाहिए, हमें इसका आनंद भी होना चाहिए। ऐसा अनुभव होना चाहिए जैसा अनुभव जब हम ashram में बैठकर गुरुदेव को सुनते हैं तब होता है। ऐसा करने से बहुत लाभ मिलेगा। इस क्रिया को करने से पहले गुरुजी का ashram से आशीर्वाद देते हुए वीडियो देखना है। इस संकल्प प्रार्थना के समय सबका चंद्र स्वर चलना चाहिए, यानी बाएं नथुने से श्वास चलना चाहिए। यदि किसी का बायां स्वर नहीं चल रहा हो तो उसे चलाने के लिए कुछ देर के लिए दाएं नथुने को बंद करें अथवा दाईं कुक्षी में अपने बाएं हाथ की मुट्ठी रखकर कुक्षी को जोर से दबाएं अथवा दाईं करवट लेट जाएं या दाएं पैर पर खड़े रहें। इससे बायां स्वर चालू हो जाएगा। इस प्रयोग के बारे में विद्वानों का कहना है कि पूरी निष्ठापूर्वक ऐसा करने से चमत्कार हो सकता है। इसलिए सभी साधक एक साथ एक ही समय पूरी एकाग्रता और निष्ठा से ये संकल्प प्रार्थना करें कि अब गुरुदेव आएंगे ही। सबका सत्य संकल्प शीघ्र अतिशीघ्र फलित होगा। ओम ओम ओम। अहमदाबाद ashram, संपर्क शून्य सात नौ छः एक दो एक शून्य आठ आठ आठ। हरिओम।